संभल से सपासांसर डॉक्टर शफिकुर रह्मान बर्क ने कोट के हिजाब वाले फैसले पर प्रतिक्रिया देते हुए बीजेपी पर निशाना साधा है उन्होंने कहा अगर हिजाब हटाया जाएगा तो लड़किया बेपर्दा होकर घूमेंगी जिससे अवारगी बढ़ने से देश के हालाद बिगड़ सकते हैं सपासांसर ने कहा कि देश में सारा महौल बीजेपी का बिगाड़ा हुआ है हिजाब पर बैन लगता है ना तो सिर्फ इसलाम को बलकि समाज को भी नुकसान होगा हमें उमीद है किस मामले में सुप्रिम कोर्ट सही फैसला करेगा अब तो यह चाहते है कि भई हिजाब रहना चाहिए अगर हिजाब नहीं था तो क्या सर पढ़ेगा लग्यों पर पर समाज पर बुड़ा सर पढ़ेगा और इसलिए इसलाम ने समाज के अंदर बाराल यह जब लड़कियां जवान होने लगें तो उसको थिजाब के लिए काहा हुआ है कि क्योंके बेपर्दा रहने से और लड़के भी जवान होते ही तो समाज का माहुल खराब होता इसलाम तो यही कहता है इसलाम के मानने वाले हैं अधर मुहमद स्लाव सलम को जो हुक्म है ए इसलाम की जो मतलब यह कानून है हम उसको मानते है तो आज भी हम उसको मानते है कि एसम रहना चाहिए उस पर कुर्पावंदी नहीं लगाईगा